Hello students, मैं हुजू बेर सैपी and I welcome you to my YouTube channel Orator Institute of English आज मैं आपके लिए explain करूँगा एक poem जिसका नाम है My Heart Leaps Up When I Behold जो लिखी है William Wordsworth ने नौ लाइनों की ये छोटी सी poem है और इसे लिखा गया था 26 March 1802 को और इसे 1807 में publish किया गया था एक epigraph के तौर पर और ये epigraph थी एक बहुत ही important poem की जिस poem का नाम है Odd Intimations of Immortality की इसी poem में English Literature की एक बेहरी historical line आपके William Wordsworth ने लिखी है और वो line है The Child is Father of the Man ये एक paradoxical statement है जिसको हमने explanation में बहुत detail से समझाया है आपको जरूर समझ में आ जाएगा Students अगर आप चाहते हैं कि मैं regular आप फिरो वीडियो बना कर देता रहूं तो आप मुझे Patreon पर support कर सकते हैं Link उसका description box में दिया गया है मिलते हैं explanation के बाद My heart leaps up when I behold मेरा दिल उचल पड़ता है जब मैं देखता हूं ये जो poem है William Wordsworth की यहाँ पर William Wordsworth यानि speaker जो हैं वो अपनी feelings को बता रहे हैं जो हमेशा उनके अंदर रहती ही है और वो हमेशा रहेगी जब जब वो एक rainbow को देखेंगे आसमान में वो जब भी rainbow को देखते हैं उनका दिल जो है rejoice करता है खुशिया मनता है वो कहते हैं कि वो इस खुशी से कभी दूर ही नहीं होना चाहते यानि वो कभी नहीं चाहते कि ऐसा कोई दिन आए जिस दिन वो rainbow ना देखे अगर ऐसा कभी हो भी कि ऐसा हो कि प्रकरती ने rainbow को जो existence है उसको ही बंद कर दिया rainbow उसका दिखना बंद हो गया तो वो मरना ज्यादा पसंद करेंगे यह जो poem है इसमें आपके poet ने एक बहुत ही historical line लिखी है और वो line है the child is father of the man यह एक paradoxical line है यानि इसमें paradox का इस्तेमाल किया गया है आम जिन्दगी में यह माना जाता है कि जो आदमी है वो बच्चे का पिता होता है लेकिन आपका poet कहा रहा है कि the child is father कि बच्चा पिता है आदमी का इस line को आपको समझना पड़ेगा अच्छा ऐसा इन्होंने कहा क्यों है क्योंकि हमारा जो present है हमारा जो वर्तमान है वो हमारे past का हमारे भूत काल का ही तो outcome है जो हम past में करेंगे वो ही तो हमारा present बनेगा और जो हमारा future होगा naturally वो हमारे present का outcome होगा हम present में जो करेंगे वो ही हमें future में मिलेगा एक आदमी जो आज आदमी है वो कल बच्चा था और जो आज बच्चा है वो कल आदमी होगा इसलिए कहा जाता है क्या कि जो manhood है जो पुरुशुत्व है वो childhood से start होता है अगर आप बच्चपन ही जीकर नहीं आएं तो आप manhood तक कैसे पहुचोगे poet wish करता है कि उसके दिन इसी तरह से एक continuous chain में बीचते रहें कि उसका बच्चपन, उसका adulthood, उसका manhood और उसकी old age लेकिन वो ये दिन कैसे बिताना चाहता है with the deep respect for nature, nature की deep respect के साथ साथ जी हाँ, कल का जो बच्चा है वो आज का आदमी है और आज का जो बच्चा है वो कल का आदमी होगा इसलिए आपके poet ने कहा the child is father of the man यहाँ पर speaker आपका जो poet है, वो अपनी poem में consider करता है कि बच्चे, पृत्वी पर रहने वाले बच्चे जो है, वो ईश्वर के और वो heaven के ज्यादा करीब होते हैं क्योंकि उनके अंदर impurities, विशुद्धियां और अवगुण adults के मुकाबले थोड़े कम होते हैं नौ लाइनों में सिम्टी ये खुबसूरत poem अपने आप में बहुत ही गहरा मतलब रखती है अब हम इसको line to line पढ़ेंगे My heart leaps up when I behold a rainbow in the sky So was it when my life began, so is it now I am a man So be it when I shall grow old or let me die The child is father of the man and I could wish my days to be bound each to each my natural fighting My heart leaps up, मेर दिल उचल पड़ता है When I behold, जब मैं देखता हूँ, a rainbow in the sky Sky में एक rainbow गो So was it, ये तब भी था, ये rainbow तब भी था When my life began, जब मेरा जीवन शुरू हुआ था यानि जब मैं छोटा बच्चा था, मैं तब भी rainbow देखा करता था So is it now, और ये आज भी है, I am a man जब मैं आदमी हूँ So be it, ये तब भी होगा, when I shall grow old, जब मैं बुड़ा हो जाओंगा और let me die, अगर ऐसा नहीं हो पाया, कि जब मैं बुड़ा हो जाओंगा और rainbow मुझे दिखना बंद हो जाए, तो मैं मरना पसंद करूँगा The child is father of the man, बच्चा जो है, वो आदमी का पिता है And I could wish my days to be, और मैं चाहूंगा कि मेरे दिन कैसे रहें Bound each to each by natural piety, वो बंदे रहें, एक दूसरे से natural piety, piety कहते हैं ईश्वर भक्ती कि मैं nature को पूछता रहूं, मैं nature की ईश्वर भक्ती में लगा रहूं वो चाहते हैं कि उनका बच्चपन, उनका adulthood, उनका manhood, उनकी old age इस तरह से उनके दिन बीते हैं, कि वो अपनी आखरी सास तक nature की ईश्वर भक्ती में लीन रहें वो nature को पूछते रहें, और nature की खुबसूरती को निहारते रहें और उनका heart जो है, वो उचलता कूटता रहे So students, I hope आपका explanation समझने आगई होगी, मिलते हैं next video में, तब तक के लिए bye-bye चार काम जरूर करने हैं, like, comment, share और subscribe, subscribe जरूर करने और share जरूर करने चलिए, चल्दी ही आपसे मिलते हैं, bye आप मुझे इंस्टा पे जरूर फॉलो करने, link description box में है, वहाँ हम आपसे बहुत सारी बाते करते हैं, bye